जय मातादी जय मा कमख्या देव राधा ट्रस्ट सत्यवानी चैनल से आप तंत्र से संबंधित ग्यान सुन रहे हैं बहुत से मनुश्य केहते हैं कि सम्शान काली या उनके कोई वीर बहुत जल्दे सिद्ध हो जाते हैं 41 दिन में हो जाते हैं 21 दिन में हो जाते हैं यह सब जूट है अगर ऐसा होता तो अधिकाश्ट मनुश्य बड़े बड़े तांत्रिक बन जाते हैं बहुत से लोग 24 गंटे में सम्शान की शक्ति सिद्ध करने की बात करते हैं यह भी गलत हैं कई साल लग जाते हैं मनुश्य को साधना करना होती है उस शक्ति के अनुरूप अपनी इस आत्मा को बनाना पड़ता है तब जाके कोई शक्ति आपके साथ छिपकती है तो जितने भी आजकल हम जो देख रहे हैं यूट्यूब पर देखते हैं, वाटसप पर देखते हैं, फेस्बुक पर देखते हैं कि सम्शानकाली की साधना है, कोई वीर की साधना है, कोई बहरवजी की साधना है इसके लिए कई जन्मों की साधना जुड़ने के बाद में सिद्ध होती है तो जितने भी ये बोलने वाले व्यक्ति हैं ऐसे आप तुरंत उनको ये समझ लो कि पूर्ण रूप से वह आपको गलत सूचना दे रहा है गलत संदेश दे रहा है क्योंकि ऐसा होता ही नहीं है कि कोई भी चीज 21 दिन में आपके पास आजाए या 41 दिन में आपके पास आजाए या एक साल में आजाए यह सब पिछले जनम के प्रारब्ध कर्म और संचित कर्म के आधार पर निर्धारित करता है यदि पिछले जनम के कर्म के अनुसार जो प्रारब्ध कर्म है यदि उसमें आपके जो व्रक्ष जो पोधा आपने लगाए था यदि उसमें फल लगने का समय आ गया है और फल आ गया है तो निश्चित तोर से आपकी एक दिन की साधना में भी सिद्धी मिल जाएगी क्योंकि फल लग चुका है सिव आपको खाना है फल को और यदि आपने ऐसा व्रक्ष ही नहीं लगाया है ऐसा बीज ही नहीं बोया है और अब इस जनम में साधना का बीज बोगे आप यानि किसी की कोई जब करोगे तो उसका फल लगने में समय लगता है क्योंकि कोई भी बीज हम बोते हैं तो उस बीज को पहले बोया जाता है फिर इंतिजार किया जाता है फिर उससे पोधा बनता है पोद्धे की देख रेक करना होती है और देख रेक करने के बाद उसको बड़ा करना पड़ता है बड़ा करने के बाद सीजन आने पर उसमें कुछ दवई दारू भी करना पड़ती है ताकि उसमें कीड़े नहीं लगे और फिर उसमें फूल आते हैं बाद फल आते हैं सेम इसी प्रकार की प्रक्रिया हमारे कर्मों पर करती है कि हम पहले कोई भी कर्म करते हैं तो उसमें साधना का बीज बोया जाता है फिर बीज बोने के बाद में उसको जल से सिंचित करना पड़ते हैं साधना जो मंत्र लिया है उस मंत्र के जप करना पड़ते हैं फिर पानी डालना पड़ता है देखरे करना पड़ती आने की समय समय पे तिर्थ यात्रा करना होती है हमें जप करना होते हैं अनुष्ठान करना होते हैं उनसे सम्मंधित जो भी दान धरमें वो करना पड़ते हैं तब जाके वह एक पोधा या प्राप्ति होती है तो फूल आने का मतलब हो गया कि जब हम उससे सम्मंदित यग्य अनुष्ठान करते रहते हैं तब जाकर के फल की प्राप्ति होती है तो जितने भी मनुष्य आपको यह 41 दिन में 21 दिन में 6 महीने में 3 महीने में कोई भी साधना देने की बात करते हैं चाहो कालिमा की साधना की बात करते हो चाहो भेरोजी की साधना की बात करते हो यह वीर की साधना की बात करते हो मसान साधना की बात करते हो यह सब 100% पुर्ण रूप से जूट है आपको बर्गलाने का काम कर रहे हैं आप अपनी जन्न पत्री का चेक कराने कि प्रारब्ध कर्म आपका क्या है, किसकी साधना आपको करना चाहिए, प्रारब्ध कर्म चेक करें, क्योंकि प्रारब्ध कर्म का मतलब हो गया है, पिछले जनम के कर्म के अनुसार आपने किसकी साधना की है, उसे प्रारब्ध कर्म कह तो प्रारब्द कर्म के अनुसार ही साधना करें तो आपके जीवन में कुछ हद तक सुख प्राप्त हो सकता है आपको अनुभा हो सकता है साधना का और जब प्रारब्द कर्म के अनुसार करेंगे तो ही आपको सुख की प्राप्ती होगी तो प्रारब्ध कर्म चेक कराने के लिए पत्त्री का आपको चेक कराना होगी उसमें भी गेहराई से चेक करना होता है कि आपका पंचम भाव क्या बोलता है अस्टम भाव क्या बोलता है नवम भाव क्या बोलता है और कौन सा लगन है ये भी देखना पड़ता है तब जाकर आपके बारे में बताए जा सकता है पिछले जनम की कर्म का नुसार कि आपने किसकी साधना की थी और किसकी साधना कब फलीत होगी उसके लिए जैसा मैंने कहा है कि मालो बीच बोकर कि आप आ गए हो तो उसको सिंचित भी करना पड़ता है देखरेक भी करना पड़ती है खाद भी डालना होता है जल का संचाव भी करना होता है उसके बार फल लगना प्राणम होते है तब भी देखरेक करना होती है यहनि एक बहुत गहरा और विस्तरत व्याक्या है इसके इसलिए आपके ऐसे किसी भी व्यक्ति के बेहकावे में नहीं आए कोई पेसे बर्बाद नहीं करें कि कोई एक महीने दो महीने में या अच्छे महीने में आपको कोई भी सादना दे करके सिद्धी करा देगा यह पुन रूप से गलत है